नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके साथ भरवा करेले की बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत जल्दी बनने वाली रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो अगर आप लोग भी इस तरह से बनाएँगे तो बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे और कड़वा बिल्कुल नहीं लगेगा और बहुत जल्दी बन जाएँगे और सब बहुत पसंद से खाएँगे इसको, बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो इस तरह से मैंने सारे करेलों को पहले छील लिया है और इनके अंदर से भी गूदा वगैरह निकाल लिया है और इस पर नमक और हल्दी लगा के दस पंद्रह मिनट के लिए रख दिया था। तो अब मैं इस एक पैन ले रही हूँ, एक बर्तन ले रही हूँ, उसमें मैंने पानी डाला है। अब हम इसको उबालेंगे थोड़ा सा। तो इस तरह से मैंने इसको इसके अंदर रख दिए हैं और जब तक ये थोड़े सॉफ्ट हो जाएँगे तब तक हम इसे उबालेंगे। हमको इसको सॉफ्ट करना है। तो मैं इसे उबालने रख रही हूँ। दस से पंद्रह मिनट में ये उबल जाएगा। और गैस के फ्लेम मैंने मीडियम लो करके रखा है और दस से पंद्रह मिनट में ही उबल जाएगा। तो जब तक ये उबलता है तब तक हम बाकी की प्रिपरेशन करते हैं अपनी। तो यहाँ पर मैंने लिया है प्याज। तो ये दस बारह प्याज है करीब और ये छोटे छोटा प्याज है इसलिए दस बारह लिया है और कुछ लहसुन की कलियाँ हैं और आप तीन चार मीडियम बड़े साइज़ के प्याज भी ले सकते हैं। तो ये मैंने उबाल लिए देखिए और उबाल के ठंडा हो गया है और ये मैंने प्याज का पेस्ट बना लिया है मिक्सी में और ये लहसुन को पानी में डाल के थोड़ा सा थेच लिया था। और अब मैं मसाले दिखाती हूँ आपको क्या क्या मसाला डालेंगे हम। तो मसालों में मैंने लिया है नमक, हल्दी पाउडर, नमक, गरम मसाला, धनिया पाउडर, लाल मिर्च, अमचूर और ये सौंफ, मेथी और साबुत धनिया को पीस कर एक पाउडर बनाया है मैंने। एक चम्मच सौंफ है और आधा चम्मच मेथी और थोड़ा सा साबुत धनिया। तो अब इसका मसाले को फ्राई करेंगे हम। तो मैंने एक कढ़ाई ले ली है और उसमें डाला है सरसों का तेल। तो जैसे तेल गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डालेंगे हींग पाउडर और ये डाला है मैंने राई दाना। तो राई दाना जैसे चटकने लगेगा तब हम इसमें प्याज डालेंगे। तो बहुत ही अच्छी बनती है इस तरह से करेले की सब्ज़ी। भरवा करेला बहुत ही टेस्टी बनता है, आप लोग भी ज़रूर एक बार ट्राई करें इसे। तो ये देखिए राई चटकने लगी है। तो अब हम इसमें डालेंगे प्याज, जो हमने प्याज का पेस्ट बनाया था। और अब हम इसे भूनेंगे। इसे चलाते हुए भूनना है हमें दो तीन मिनट के लिए, जब तक ये प्याज थोड़े अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। और इसके साथ ही हम इसमें लहसुन भी डाल देंगे ये। और इसी तरह से भूनना है दो तीन मिनट के लिए।
तो अब ये देखिए प्याज भुन गया अच्छे से। तो हमें इसे ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्का ही भूनना है, क्योंकि इसका मीठा मीठापन अच्छा लगता है जब खाने में। तो ये भुन गई है। अब इसमें डालूँगी मैं मसाले। तो हम सारे मसाले जो भी हमने निक, अभी निकाले थे वो सारे मसाले इसमें डाल देंगे। तो मसाला डाल के अब इसे भूनना है। तो इस टाइम हमें इसमें पानी नहीं डालना है, मसाले को ऐसे ही इसमें भूनना है। तो अगर आपको थोड़ा सूखा लगे तो इसमें थोड़ा सा तेल डाल सकते हैं। तो मुझे इसमें तेल थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने इसमें थोड़ा सा तेल डाल लिया है। ये देखिए मसाला भुन गया है। तो बस अब इसको यहीं बंद कर देंगे गैस को और अब इन्हें करेलों के अंदर भरेंगे हम। तो ये मेरे आधा किलो करीब करेले हैं। तो अब इन्हें करेलों के अंदर हम भरेंगे और हम इस तरह से एक रील लेंगे, कोई धागा लेंगे, इससे हम इसे बांधेंगे, लपेटेंगे इस पर। तो अब चम्मच से हम इस सारे करेलों को इस तरह भर लेंगे। तो इस तरह हमने सारे करेलों को भरना है। तो अब हमने सारे करेले भर लिए। अब हम इस तरह से धागा इसके ऊपर लपेटेंगे जिससे इसका मसाला बाहर ना निकले। और हमको इसको हल्का ही लपेटना है क्योंकि फिर हम इसे खोलेंगे भी जब हम इसको खाएंगे। तो इस तरह से मैंने सारे करेलों पे धागा लपेट लिया है। अब हम इसकी, इसको फ्राई करेंगे तेल में। तो इसको फ्राई करने के लिए मैंने एक लोहे की कढ़ाई ली है। लोहे की कढ़ाई में काफ़ी अच्छा कलर भी आता है। तो इसमें मैंने थोड़ा सा तेल डाला है और इस तेल में अब हम इसे इस तरह से रखेंगे सारे करेलों को और हम इन्हें अलट पलट कर पकाते रहेंगे, थोड़ी थोड़ी देर में अलट पलट करते रहेंगे क्योंकि करेले थोड़े बड़े साइज़ के हैं तो इसलिए थोड़ा सा इनको अलट पलट करना पड़ेगा हमें। और जो बाकी का मसाला बचा हुआ है उसे अभी हम बाद में डालेंगे, पहले इनको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इस तरह से अलट पलट करके देखिए किस तरह से फ्राई करना है। और तो ये हमारे लगभग फ्राई हो चुके हैं दोनों साइडों से, सारी साइड से। देखिए किस तरह से हम इनका कलर भी चेंज हो गया है। तो अब हम जो इसका मसाला बचा हुआ था वो उस पर लगा देंगे। इस तरह से हमने सारा मसाला इसमें डाल लिया है और थोड़ा सा पानी डाल के हम इसको ढक के पकने देंगे पाँच दस मिनट के लिए। और करेले को हमारे पहले से उबले हुए हैं तो ज़्यादा इनको पकाना नहीं है हमको। तो अब देखिए करेले कितने अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं बिल्कुल ही, अभी बिल्कुल पक्के तैयार हैं। तो आप इसे रोटी पराठा के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में भी और खाने में भी उतने ही स्वादिष्ट लगेंगे। आप लोग इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड comment ज़रूर करें।